बस बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरत मेरत जन्वत के मोधिपुरम में अपू एंकलेम कलोनी में गुरवार देराच चोरों ने बंद पड़े दो मकानों पर धावा बोल दिया चोरों ने दोनों मकानों का ताला तोड़ कर लाखों की चोरी की वारदात को अनजाम दिया महीं शुकरवार सुभा मकानों के ताले तूटे देख पड़ोसियों ने मकान मालिकों को जानकारी दी बताया गया कि चोड दोनों मकान से करीब 50 लाख रुपे के जेवराद चोरी कर ले गए हैं एक मकान से ही चोड लगभग 35 से 40 लाख रूपे के जेवराद चोरी करके ले गए हैं मकान नमबर 49 की मालिक वनीशा दास पिछले एक माह से अपने बेटे के पास मुंबई में रह रही थी महीं मकान नमबर 44 के मालिक सरीता एक सपता पहले मुराद नगर स्थेत अपनी बेटी के पास रह रह रही थी इस बारे में मनीशा के भाई ने यह जानकारी दी इस बारे में में मनीशा दास वह अकेली रहती है हम पर कौन नहीं रहती है एक सरपन था मैं मने मने आता हूं सभाई करवाने बाहर काम वाली को खली पौदा डालने के लिए बाहर की चावी दे रखिए पानी डालती है दो दिन पहले डालाता तक ठीक ता सुगे वह पानी डालने आई तो जब उसने फोन करा भाई यह साथे दरवाजे खुले गए जी वह भार ही रोगी रही तब में आ रहा तो आके देखा उपर सब लेगा मकान कब से बंद है जी एक जुब मार्स एक अपरे करें जो वह ओन्नामेंट्स थे कैस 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 कितना कैस कल सुगे आरिया देखे मेरा तो गार है निए एक्जेक्ट तो वह आगे बता पाईगी वह कल आरे सुगे फ्लाइट से एक्जेक्ट क्या गया है तकरिवां 40 लाग रुपे वह बता रही है फोन पर जब रहा है और काग जानकारी मिलने पर पहुंची पुलिस ने आसपास लगे CCTV कैमरे खंगाले पुलिस चोरो की तलाश में जुट गई है पौश कलोनी में चोरो की इतनी बड़ी वारदात से लोगों में दहशत है लोगों ने कलोनी की सुरक्षा पर सावाल खड़े किये हैं अभी के लिए इत अच्छों अच्छिश चोरो क्लासे फ्न नसरी तो 12th, smart classrooms, wifi, computer lab, advanced maths and science labs, well-stocked library, best environment for games, yoga and music, Vardaman Academy, railway road, Merach